नमस्कार में हूँ अबिनाश पांडियो और आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट दरभंगा से एक तस्वीर आई जहां पर एक आरोपी को पेड़ों में बांध कर महिलाओं ने जम कर पिटाई कर दी है जी हाँ तस्वीरे देख कर आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से इस आरोपी की पिटाई की गई है दरसल पूरी खबर आपको बताते हैं पूरी खबर के अनुसार बताए ये जा रहा है कि इस वाइरल वीडियो में जो शक्स दिख रहा है वो एक आरोपी है जिस पर आरोप ये है कि वो एक नबालिक लड़की का अफरन करके यानि कि उसके साथ मारपीट करके उसको सुनसान जगब पर ले जा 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 था और इस दोरान ग्रामिडों ने उसे पकड़ लिया और फिर पेंड से पानकर उसकी जम कर पिटाई कर दी गई है आपको बता दें कि इस वाइरल वीडियो के बारे में बताया जा रहा है कि दर्भंगा के कमतौल थानक्षेत्र के टिक्टार गाओं में नबालिक लड़की को मारपिट करते हुए सुनसान जगब ले जाने के आरोप में अस्थानिये लोगों ने एक आरोपी को पकड़ कर पेड़ में बांद दिया और फिर महिलाओं ने उसकी जम कर पिटाई कर दी है वहीं इसके बाद आरोपी को पुलस के हवाले कर दिया गया है बताईए जा रहा है कि पकड़े गए आरोपी का नाम हसन तोहीद है जो धर्मपूर गाओं का निवासी है वहीं आरोपी के खिलाफ पिडिता के पिता ने अपहरन और पॉक्सो आयट के तहत प्राथमी की भी दर्ज की है तो अब देखना यह होगा कि प्रसासन इस मामले पर किस तरीके से कारवाई करती है इस खबर में फिलाल इतना है आपको अगर यह खबर अच्छी लगती है तो इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मेरे नमस्कार